बिस्मिल्लाहिरमानिरहीम प्रिवियस लेक्चर में आपने पढ़ा रियक्शिन ऑफ फिनोल दूटू हाइड्रोक्सल ग्रूप आज पढ़ रहे हो रियक्शिन ऑफिनोल दूटू बेंजीन रिम तो बेंजीन रिम का पैदा रियक्शन नाइट्रेशन इंसर्शन ओफ नाइट्रो ग्रूप इन विनोल इस गार्ट आज नाइट्रेशन अगर 25 डिजीन पर नाइट्री के सट एड़ करें तो ओएच बेंजीन को एलेक्ट्रों देता है बेंजीन रिम को एक्टिवेट कर देता है और आने वाले ग्रूप को आर्थो और पैरा दोनों पोजिशन ओफर करते है जादा नाइट्रो दोनों जबो बेंगे आर्थो पर भी और पैरा पर भी तो आपने से बोदा आर्थो नाइट्रो फिनोल और दिस इस पैरा नाइट्रो फिनोल गर यह 55 degree हो, तो आर्थों के साथ प्यारपड़क भी बनेगा और आर्थों के साथ आर्थो पड़क भी बनेगा लेकिन अगर टमड़िचर ओफ 100 degree centigrade तो तीन जगों पे नाइट्रोm रच जाएगा और आजसे बोलोगे 246-Try-Nitrofenol विच वातर बिरेश-करी-कहिषर और इसक यहां पर त्री वाटर मालेक्यूल फॉर्म होगे सल्फोनेशन इंट्रॉड़क्शन और सल्फॉनी के सर गूप इन बैंजीन इस कारिदेश सल्फोनेशन अगरा फिलोल में सल्फूरी के सर एड करोगे दो अप्षान है आर्थो हईड्रोक्सी बैंजीन सल्फॉनी के सर बने या पैरा हईड्रोक्सी बैंजीन सल्फॉनी के सर बनेगी और और्थो वाला माइनर परड़क्ट होगा और पैरा वाला मेजर परड़क्ट होगा क्यूंकि यह करीब-करीब होते हैं एक सुनको रिपल करेंगी स्टेबलिटी काम हो जाएगी और परड़क्शन के चांसे काम यह दू रहें फार अपार्ट रिपल्शन काम होगी स्टेबलिटी बढ़ जाएगी और बने के चांसे ज़्यदा मेजर परड़क्ट है नमबर त्री इस हैलोजिनेशन जब कोई हैलोजन ग्रूप एड़क्ट करें लाइक बुरुमीन तो बुरुमीन संगाट की मजूदग और यह दिस्टिंगुष्ट है कि इसके अंदर वाइट प्रेसिंफ्टेट बने प्नोल तो फिनोल इस दिस्टिंगुष्ट बाए इस टेस्ट फ्रॉम अदर ऑगनिक निक्कल की मिदूद्की में और वानुटिटी डिग्री से निग्रेट पर तो यह जो सारे डबल मॉने और यह बनेगा साइक्लोहेक्सालोल यह हैं C6H5OH और थ्री हाइड्रिजन के माली करें होई तो यह बना C6H11OH विच इस सेंचुरेशन ओफ फिनोल नमबर फाइब रियक्शन भी फर्मेलडी हाइड्रिजन और फर्मेलडी हाइड को मैथे नल भी बोलते हो मैथे नल एड़िस 2HCHO दो इसके माली को ले रहे हैं तो फिनोल के अंदर यह जो CH2O है CH2O फर्मेलडी हाइड यह आर्थो पोजिशन पर होगा और यहीं से एच न तो के साथ लगेगा CH2O इसी तरह पराज़ पोजिशन पर CH2O लगेगा और यह निकलेगा वहीं पर लगेगा CH2O और आप से बोलते हो बैंजाईल अलकोल CH2O is Benzine is Benzine alcohol this is Arthro hydroxy benzyne alcohol this is para hydroxy benzyne alcohol must remember यह less temperature पर हो रहे हैं अगर temperature बढ़ होगे तो इसी अंदर दो आप्शन कि Arthro पर एक और CH2O चाले यह पेरा पोजिशन पर एक और CH2O चाले लिएदा हो जब हमसे मिलेंगे उनकी polymerization से बेके light बनेगा जब Phenol के N molecule नहीं हैं Monomer के काफिसरे मानिकू ले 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 तो Delude Base की मजूदी में OH की Arthro पोजिशन पर और Arthro पोजिशन पर CH2OH लगे आर्थो पर और पर और पर इस के साफ मैं यहां पर He is it वर्डर बनादे इसे तरह ये OH इसके H से मिलके water बना देगा, ये OH इसके H से मिलके water बना देगा और दर्म्यान में CH2 आ देगा, इसी तरह ये OH इसके H से मिलके water बनाएगा and so all, इधर से OH निकलता जाएगा OH, और यहां से H निकलता जाएगा, और एक बड़ा molecule बनेगा N, N molecule बनेगे, साथ जो formulation हुई है, उसके N molecules बनेंगे और आप इसे बोलोगे बेकलाइट इस वान इस आप पोलिमर विच इस बेकलाइट और बेकलाइट असल में प्लास्टिक होते हैं तो ये है फॉर्माइलेशन और फिनोल हमने वो रेक्शन पढ़े हैं इसमें बेंजीन रिंग इन वोल दी